Hello and Namaskar Welcome back to my channel guys और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मॉडिलिंग के वाले में बेसिकली आपने पास दो तरह के मॉडिलिंग होते हैं और उसमें भी हम एक स्पेशल तरह का मॉडिलिंग देखें हैं जिसको हम बलते हैं नेब बायस तो हम नेब बायस अल्गोरिद्म के बाड़े में पढ़ने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में तो स्टार्ट करते वीडियो को सबसे पहला जो तीज है वाट इस टाइप्स आप मॉडिलिंग के वाड़े में पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन का काम करते है तो अपने बाज दो तरह के यह हैं लेट से और मैं इसमें दो तरह के रिव्यूज दूंगा दो वेडियेशन दिखाऊंगा तुम्हें ताकि तुम्हें एक क्लियर आइडिया लग जाए इसके वाले में कि वेसिकली हमें क्या बताना चाहरा है तो लेट से वी हैव डेटा सेट एक्सवन से लेके एक्सं तक जहां एकसाई बिलॉग कर रहा है इसे ठीक है अद उसके लेबल से कर्स्पोंडिंग यवन तक जहां पर क्या है यविलॉग्स टो 0 1 मतला यवै क्या है Freeman तो इसके डिसक्रिमीनेटिब मोर्डेल्स एक्सप्रमेल तक यवनी मोर्डाली किया क्या करता है एक्स पी के लेबल से लेटासेट काता है और लेबल से में बात करए के बिचिकली क्या लेबल हो गए, कौन से क्लास से करेगा, तो यह greth काम है जो I ש эта इसका धी स्क्रेमिनेटिटि़ मॉडल लिग का थीक है जो नया अपनी को पढ़ना है जो है Generative Model Generative Model It talks about basically this P of X and Y Basically, यह किसके बार में बात करता है? Joint Probability के बारे में About the Features Features के Joint Probability के बारे में It takes the distribution of the feature It talks about the distribution of the feature It can be used for Feature Generator Process कैसे होता है? इसके बार में थोड़ और detail में आगे चलकर समझें अभी हम बात करते हैं Generative Based Models और आगे हम फिर बात करेंगे इसे पर एक अलग करीकर से एक अलग Point of View में प्रजेंट करूँगा अभी एक यह है यह एक practical Point of View में प्रजेंट करने वाला हूँ Generative Based Modeling Generative Model Based Algorithm It means an approach that seeks to model probability distribution of input data and generate new sample based on the distribution this distribution के बेस पे basically new data को generate the key idea involves around the learning of joint probability distribution of features and label in the training data and utilizing this learned model to make predictions for previously unseen data basically और इसमें सबसे जो चीज़ हम यूज करें basically joint probability है probability के बात करें तो उसमें हमाले पास एक होता है Base Theorem तो Base Theorem basically हम यूज करके यह चीज़ कर सकते है ठीक है So, let's say for independent variable we know that P of A and B distribution is basically P of A into P of B यानि की joint equals to marginal into conditional ठीक है यह तो पता यह तो मैं ठीक है Now, P of A and B equals to P of B and A कर सकते हैं यह बिल्कुल ठीक है P of A and B equals to P and P of B and A that is P of A इस formulation हम क्या लिए सकते है P of A and B का P of A into P of B by A और इस formula को लिख सकते है P of B into P of A by B अहां से P of A by B अगर मैं निकालना चाहूं तो यह आएगा कुछ यह और इसी को क्या कहते है हम पूरे का पूरे BASE theorem कहते है इसको क्या कहते है BASE theorem कहते है अभ इसी BASE theorem का उसके बिल्कुल यहां पर P of A given B यह का है probability of A probability of B given A probability of B अभ इसी का use करेंगे इसको का हम NAVE BASE algorithm में यह पर इसको बलका NAVE BASE CLASSIFIER तो algorithm यहां पर क्लासीफायर्ट다면 classic variable एक लिए सब्सक्राइब लिए धीक्युतर है थाँ तो 속ुब्स पर सकतें यह करत bicycle को प्रिसपार्फ k समौ में टेल अगर से अगर हने पात कर मैं बात करें के लिए पने पास क्या एंड़पेडंडेंट फीचर रहे है और उसके ऊपर बेस्ट क्या है एक dependent feature है ठीक है यह मतलब कि अपना क्या यह सारे features हैं ठीक है और उसके corresponding यह क्या है labels है ठीक है और यह features आपस में क्या है independent है तो यहाँ पर अगर मैं बात कहूं हूं इसके बारे में ठीक है तो P of yes ठीक है probability of getting yes given this data ठीक है probability of y probability of y given this data x1, x2, x3 इसको मैं कैसे लिख से पता हूं using based here probability of y into probability of x1, x2, x3 given y label दिया हुआ है data की probability upon probability of this data ठीक है अब इसमें यह जो calculation है यही basically हमारका generative part okay so let's talk about it पहले so यह हमने इसको मैंने यहाँ पर again लिख लिया ठीक है P of y given data ठीक है P of y given this is data is basically P of y into P of data given y upon P of data ठीक है यह चीज़ा में सम्माण में आता है now it is as it is independent यहाँ independent है ठीक है क्योंकि हमने data set में यही पर लिख जा है independent feature है सारे एक दूसरे पर depend नहीं करते है so इसको मैं ऐसे लिख सेता हूँ P of x1 given y P of x2 given y P of x3 given y ठीक है upon P of x1 P of x2 and P of x3 ठीक है so now y मेरा क्या हो सकता है y मेरा 2 value ले सकता है तो सबसे परला value ले से yes है तो probability of yes given this data is basically probability of yes into probability of this data given yes upon my probability of this similarly हम P of no के बारे में भी लिख सेते है P of no equals चो क्या है P of no given data is basically P of no into P of data given no upon my P of data ठीक है now यह जो हम model करेंगे ठीक है यह model करेंगे अब इसमें से जोब बड़ा आएगा मैं अगर classification बात करू तो तो यह घ्रे हमारे पस्ट यह value बे पता है यह value बे पता है framework तो हमारे पास एक यस की probability आएगे similarly हमारे पास Oni पास यह पता है ईसने एक हमारे पस no की probability आएगा अब इन दोने में लिख से जो बड़ा होगा ठीक है whichever is bigger in larger ठीक है उसरी का लेबल हम इसको assign कर देंगे, यानि की classification हम क्या देंगे कैसे, लेबल दे देंगे, ठीक है, यह हमारा classification, ठीक है, और, जो बेस्टूर हमें, ठीक है, यहां पर अगर एक बात देखोगे, प of x, comma y, equals to p of x into p of y given x, ठीक है, तो अगर में joint, joint जो है, मेरा joint probability है, इसका तो हम समझेगे, कि इसक classification करने करेंगे, ऐसे हम classification करेंगे, इसकी calculation is the main topic, ठीक है, तो हम बात करते हैं, और, बेस्टूर हम बस्किलिए, ऐसे भी लिखते है, p of x into, x, y is basically p of x into, p of y given x, ठीक है, या फिर, p of y into p of x given x, ठीक है, यहां पर, let's say, y मेरा क्या है, label से, x मेरा क्या है, ठीक है, ठीक है, ठीक है इसे हमने क्या करा, इसे तो basically हमने generation discrimination करा, ठीक है, discrimination class करा, लेकिन ये बारा जो है, now, इसमें ये जो part है, this is basically generated, ठीक है, it is generated modeling, ठीक है, इसकी बात करेंगे, हम बात करने data की, इसकी बात करें, data की, p of x given y, या हमने कहरा हूँ, कि basically हमारा, जो main calculation part है, हो यह है, ठीक है, this is the main प्रॉब्लम क्योंकि हमें पता नहीं डेटा के बारे में को तो अगें मैं वही आइडिया को फिर से एक्स्पेन करता हूँ यह एक तो क्लासिफिकेशन का तुम्हें समझ में आ कि हम कैसे करेंगे कि अगर दिया हुआ independent feature ठीक है तो यह हमारा base numéro हमे disciple है और इसके basis पर हम का करेंगे basically यह calculate कर सकते हैं ठीक है इसके basis पर हम 2 चीज़े calculate पर हम P of no to priority करने हैं और according जिसकी जादा हो वह हमारा class label ठीक हाँ बात करते है जनरेटिव बशटर सावन City कि कि से y मेरा लेवल है और xy एगर साथ में लिखो तो क्या है मेरा डेटासेट है अब इसको अगर मार विजुलाइस करना चाहूं तो यहां पर चीज दिखो कि P of X की बात करूं मैं सब डेटा की बात करो जिसमें लेबल्स नहीं है तो वो मेरे को कुछ ऐसा दिखेगा यह सारे डेटा पॉइंट से तो only data should look like this only data मेरे को ऐसा दिखेगा रैसे यह सम 2D या 3D third dimension है तो ही अगर में बात करो P of X given Y probability of data given Y & desarrollo ami लेबल्स उसके according data काईसा दिखेगा तो यहांपर यह कुछ ऐसा दिखेगा box बनेंगे क्योंकि मैरे को पता क्या है कि मैरे को labels पता है कि यह जो है यहांपर क्या है labels ठीक है और मैरे को probability किस की चीज़एगा , data की चीज़एग data with the levels look like this, given the levels, how the sample is being generated हम यहां से पता कर सकते है कि लेबल मेरे को दिया है तो उस लेबल के अक्षर्डिंग में कैसे samples generate कर सकता हूँ वो मेरे को यहां से पता चल जाता है ठीक है? अगर मैं बात कर पी ओ वाई गिमें एक्स data दिया हुआ है labels generate करना है data already given है labels generate करना है तो उसमें क्या होगा मेरे को a decision boundary बनानी पड़ेगी ठीक है ताकि हमें पता गया है कि हम अगर इस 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 डीजन में data गिरेगा तो मैं कहा है यह green वाला region है ठीक है और इस में आएगा तो हम पर गएगे यह red वाला region है तो given the data how the level is generated is this and given the labels how data is generated is this यहाँ पर मैं क्या करूँ यहाँ पर data generation की बात करूँ यहाँ पर labels के according classification की बात करूँ मेरे को यहाँ पर इस के बारे में पढ़ना है and यह line है इसको क्या बोलता है इसको decision boundary बोलता है so let's say हम जब generative भी बात करें तो हम एक important चीज़ परते है जिसको हम कहते है text classification so here और इसके corresponding labels इसको ध्यान से देखना क्योंकि यही से हम model करने वाल है so here for generative purpose so here यहाँ पर यह सारे data words है और इसके according मेरा क्या है a classification model text classification क्या कर रहा है यह 0 है now if you notice some pattern 1 2 3 4 5 5 है 0 1 2 3 4 5 6 और यहाँ पर सेम चीज यहाँ तो एक चीज में यहाँ पर observe करूंगा 3 2 की there is some patterns patterns क्या है की odd numbers जो है यहाँ पर यहाँ पर कुछ-कुछ चीज एक्स्रा में लिग दिया है ठीक है but the main idea was main idea क्या था basically odd numbers है 7 1 3 odd numbers है तो class क्या हो 9 1 3 5 7 सारे odd numbers है तो 1 1 3 5 9 और यहाँ पर देखो 8 4 0 6 1 3 तो तो यहाँ पर even numbers है तो मैं क्या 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 हूा हूँ क्या है क्या है इतु बात समझ में आ रही है यह इक generated data है आध now the question is how will we transform these words to feature vector is to have a a machine क सम्झाना i am machine my words 0 1 to Minecraft as first I will make these words in one dictionary में store कर लूँगा, सारो words, जितने भी words है, discrete words, distinct words, जितने भी है, उस तो एक dictionary बना दूँगा, ठीक है, फीचर वेक्टर है, 10-Dimension का feature vector है, ठीक है, तो उस वे से, जहां जहां जो आएगा, उसके recording में उसको one कर दूँगा, जैसे कि यहां पर one है, two नहीं है, मेरे पास two नहीं कर दिया, three है, three को one कर दिया, four, five, six, seven है, तो seven को one कर दिया, बागे सब को zero, ठीक है, तो ऐसे करके मैं क् एक नमबर्स में क्लास, वो कर दूँगा, ठीक है, एक छीज़ धान दिया, ठीक है, एक छीज़ जहां दिया, ठीक है, अगर इसमें repeat होता है, कि एक और seven होता है, तभी मैं बेसिकल एक ही रिपरेंट करता है, मैं repetition को ignore करता हूँ, ठीक है, यहां पर मैं क्या करों, basically we are ignoring the order and frequency दोनों को मैं ignore करता हूँ, ठीक है, order को भी ignore करता हूँ, frequency को भी ignore करता हूँ, only counting the presence and absence of the word, तो मैं बस इतना count करता हूँ, present है word, या absence of word, that's it, ठीक है, अगर है, तो one बना zero, ठीक है, तो मेरा feature vector जो बनेगा, वो क्या होगा, यह rd10, ठीक है, 10 में सा है, that is, x belongs to rd10, and y will belongs to zero and y, i क्या है, 0 and 1 ठीक है, तो यह जो है, यह मेरे क्या होगे, rd10 में बनेगे, ठीक है, and यह मेरा क्या होगा, 0 and 1, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना, मैं क्या बोलू, rd10 में, और यह चीज़ ध्यान रखना, अभी इस पर बावसाएंगे, ठीक है, now, if I have to encode 100 words, ठीक है, ए rd10 में होगा, क्योंकि मैं, repetition को count नहीं कर रहा हूँ, तो यह 10 indistinct words है, ठीक है, तो यह फिर भी क्या होगा, rd10 में ही import होगा, correct, now, there is something called a generative story, तो मैं basically क्या ले रहा है, एक generative story, एक story बनाने की जोश्य कर रहा है, ठीक है, और यह इसको ध्यान रखना है, basically generative story, ठीक है, हम क्य क्या रहे है, कि x, y हमने लिया, ठीक है, पहला data, let's say 1, 5, 8, ठीक है, यह है, और इसका label क्या है, 1 है, तो यह मेरा x है, पूरा, और यह मेरा क्या है, यह मेरा y, ठीक है, now, मेरे को इसको encode करना है, ठीक है, तो y equals to 1, जब मैं label है, ठीक है, y equals to 1 कब होगा, जो जो word present है, वो 1 हो क्या करना है, encode करना है, तो encoding इसकी कैसी होगी, जहां-जहां, जो words present है, उसको under क्या कर दो, 1 कर दो, बाकी को 0 कर दो, ठीक है, यह काम करना है, मेरे को, ठीक है, so, 1, 5, 8, जो है, उसकी encoding कुछ, ऐसी ही आईगी, correct, ID 10 है, ठीक है, यह मेरा क्या है, generative story है, जिसमें, basically, मैं क्या को generate कर दो, जब मैं काहूंगा, generative story है, मैं क्या आपना हो, generate कर रहा हो, encodings को, ठीक है, now, forget all this, ठीक है, जिन्ना अब बाता है, अब हम बात करते हैं, basically, class conditional independence, class conditional independence, class के basis पे, conditional independence, ठीक है, यह कि P of X given Y है, तो इसको मैं क्या लिखना है, P of X1, X2, up to up to Xd, given by, correct, if the feature, given class are independent, if the feature, given class, class क्या है, already दिया हो, तो given class पे, जो feature है मेरा, वो क्या है independent है, यहाँ पर देखो, given class, यह सारे क्या है, आपस में independent है, ठीक है, तो हम क्या लिख सेको, P of X given Y equals to P of X1 given by, into P of X2 given by, up to up to P of Xd given by, लिख सकते हैं, correct, कोई दिकर नहीं, assume that, class conditional independence is not true, यह तो मेरा क्या था, ज class conditional independence, शृक है यह मेरा नहीं है, हो इंडिपेडें है, जैक है? तो इन्डेपेंदेंटेन नहीं है, तो मेरे को कतने parameters लगें गें इसको mored鏡 कने के लिए, अगर independence ना हो, तो सेमोडलीपेंडेंगे, विख सेकते है? ठीक है, d equals to 10 के लिए मेरेको कितने parameters लगेंगे to model this, इसको model करने के लिए, ठीक है, अगर independence ना हो, तो मेरेको कितने लगेंगे, मेरेको लगेंगे, इतने कुछ, 2 into, 2 की पावर d, minus 1, plus 1, ठीक है, इतने मेरेको लगेंगे, ठीक है, 2, that is the number of class, कितने classes है, ठीक है, तो हर एक class के लिए parameter, now, एक class में कितने parameters लगेंगे मेरेको total, ठीक है, तो total कितने है मेरे पर, total मेरे पर 10 हैं, कितने हैं, 10 हैं, d equals to रहे, 10 है, ठीक है, तो हर एक, यहां से में कितने combinations मेरे possible है, ठीक है, 2 raise to power 10, क्योंकि हारेक रिपिक्ट हो जटा है, तो 2 राइस टू पावर 10 परामिटर्स, इन केस मेरेको थी यह होते है, ठीक है, ठीक है, क्योंकि सब की प्रोब्याबिलिटी का सम कितना होगा, वन होगा, ठीक है, तो यहां से मैं एक माइनस कर सका हूँ, क्योंकि सब करें गें, मतलब की हमना में 1, 2, 3, 4, चार वर्ट सा इसकी प्रोडिटी है, टीक है, इसकी प्रोडिटीटी देए, इसकी प्रोडिटीए तो इसकी तुम्- करके youmaid 1- निकालनी ना mean 1-, खरकेसि व kepada- एसलिए 2d-1 , एक क्लास के मेरेको कितना परामिटर सरही हैJust two d – 1 conditional independence नहीं होगे, now coming back to our class conditional independence, अगर है तो क्या होगी, तो है तो अपने अपर जो number of parameters चाहिए, वो होंगे 2 x 10 plus 1 तो is the number of classes, number of parameter for one class, क्योंकि class conditional independence है, हर एक क्या है independent है, तो हर एक के लिए मैं तो एक ही parameter चाहिए, तो यहां पर कितने है B चाहिए होगा, तो number of parameters के लिए होगा, B चाहिए होगा, and plus 1 क्यों कि प्रायर, ठीक है? So, अगर मेरे पर data दिया हुआ है, ऐसा कुछ, fi equals to 0, 1, 2 up to up to n-1 features D है, class K है, ठीक है, तो, ignoring the conditional class independence, अगर conditional class independence नहीं है, तो मेरा formula कुछ ऐसा बनता है, ठीक है? k-1, class-1 times k nd-1, and अगर independence है, तो मेरे पर कुछ एतना बनता है, n-1 d into k, plus k इसको तुम screenshot कर आख सकते हो, या फिर note कर लिए सकते हो, ठीक है? बात करते एक्जामपल कि, अगर ये दिया हुआ है मेरे पर data, d मेरा 10 है, और k equals to 2 है, तो number of parameter for case 1 कितना चाहिए? k-1 into k k into d-1 तो यहाँ पर k कितना है? k-1 कितना हो जाएगा? 1 हो जाएगा, in 2 में 2, in 2 में n कितना है? n मेरा 4 है, ठीक है? 4 कि पावर d कितना d मेरा 10 है, ठीक है? similarly case 2 के लिए ये है इतनी चीज़े समझ में आगे? ना हो बात करते है ने बायस, क्योंब अब इतनी चीज़े में एक जर्वार्थ basically to come to ने बायस ने बायस के लिए basically nothing but maximum likelihood का हम use करेंगे उससे पहले कुछ नोटेशन द्याँ रखना कि P is basically what? P is probability of picking class 1 एक class को pick काने के probability is P X I J क्या है? X I J is the presence of Jth word in Ith sentence Ith sentence में Jth word present होने की probability को हम X I J लिखते हैं and P of J superscript Y is basically probability of seeing Jth word in class Y class Y में तो इस 1 वाले class के जितने भी words 0 और 1 में 1 वाले class के जितने भी words थे उसमें से मैं Jth word को देख रहा हूँ उसकी probability समझमागी? तो तो में यह likelihood function आएगा from this base theorem के according वह कुछ मेरा L of theta given D theta and D equals to product of I equals to 1 to N P of YI P of YI के है probability of class basically probability of word Y 1-P 1-Y अगर मैं बात करू इसकी इसकी let's say यह वाले के अगर मैं बात करू इस particular word की priority कितनी है तो let's say आने की priority P है ठीक है और ना आने की priority भी होगी ठीक है तो P 1-P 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 ऐसा सोन ठीक है तो यही चीज है यहाँ पर ठीक है product of this into मैं dimension wise ठीक है dimension wise j equals to 1 to d probability of j superscript y मतलब in given class y probability of seeing class j given that jth word is presented i-th sentence ठीक है i-th sentence में jth word जो present है ठीक है उस jth word को class y में देखने की probability ठीक है i-th sentence में jth word जो present है उसको मेरेको देखना है किसमे class y में होने की क्या probability हो और ना होने की अगें a word coming from class 1 ठीक है एक word उसकी probability यह words के बारे बात कर और यह class के बारे ठीक है तो probability of a word coming from a class 1 ठीक है don't worry इसकी जो गतनी है तो मैं इसकी बता रहो ठीक है it is what यह probability of a word coming from class 1 एसे ही मेरेको का है सारे words को देखना है और as a conditional class independence IID ठीक है इसली क्या होगा हर एक का probability मैस्टिप्लाइ का सब्सक्टिंग करक्ट ना क्योंकि यह likelihood function है तो after taking log and solving 8 we will get something like this ठीक है तो Pij probability of seeing worth j in class i class y is basically xij into 1 if yi equals to y our summation of 1 is yi equals to y ठीक है in all the examples belongs to class y what proportion of them contains the word j ठीक है जितने ही examples है जो class y से belong कर रहे है उसमें से कितना proportion है जो word j को contain कर रहे है in class y में j के कितनी fraction है ठीक है और यह दूसरा जो आया it is what it is basically fraction of 1s कितने 1 है वो ठीक है यानि कि 1s का fraction now let's see यह मेरा word था ठीक है यह मेरा word था अब यहां पर मैं दो चीजे लिखता हूं दो प्रड़ाबिलिटे लिखता हूं probability of j यानि कि probability of word coming from class 0 ठीक है तो basically यह जो उनमें निकालूंगा ठीक है it is nothing but naive bias यह जो अभी दो चीजे लिखा लूंगा यह basically क्या है naive bias naive bias algorithm में पहले naive bias algorithm में पहले naive biases निकालने होता है naive biases basically क्या है probability of that word coming from a class a class a class उस word के आने के probability is basically the naive bias ठीक है तो मैं बात करूं कि 0th class में class 0 में word j और की आने के probability j मेरा यह तो 1 की और की प्रॉबावरिटी कितनी है in class 0 class 0 मेरे यह 3 है इन 3 में मेरे 1 और की आने के प्रॉड़िटी कितनी है 3 है, ठीक है, तो 2 बार, similarly मैं 2 का check करूंगा, 2 का कितना है, 2 का 1, ठीक है, सिर्व एक ही है, तो, एक और होगा रही है, 2, 2, ठीक है, तो 2 बार, similarly ऐसे करके मैंने क्या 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 है, पूरा, पूरा टेबल होगा, ठीक है, similarly, 1, class 1 में आने की, 1 का class 1 में आने की परड़िटी कितने है, 1 है, यहां पर class 1 में 1 आने की एक, डो, ठीक है, कितना है, 2 का कितना है, 2 का कितना है, 2 का यहां पर हाईगी, ठीक है, तो 0, तो यह मैंने बना लिया, ठीक है, and these are basically what, these are nav bias, ठीक है, अब इसी का यूज करके, हम basically, पूरा का पूरा solve करेंगे, अपने algorithm को, जो classification and all it, ठीक है, so, यहां पर देखो, क्या है, कि 2 nav biases में आ गए, ठीक है, class 0 के लिए मैंने bias निकाल लिए, class 1 के लिए मैंने bias निकाल लिए, ठीक है, and this is nothing but the parameters, यह सारे क्या है मेरे पर है, यह मेरे parameters ही है, it is nothing but parameters, तो कितने parameters हैं, यहां पर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, इधर, 10, इधर, 20 parameters, total, ठीक है, now, बात करते हैं, टेस्टिंग दा मत, हमने model कर लिया, हमने क्या कर लिया, model कर लिया, हमने nib biases निकाल लिया, हमने modeling कर लिया, यह modeling part है, यहने की biases निकालना, यह मेरा क्या है, modeling parts है, यह सारे मैंने models कर लिया, ठीक है, मैंने क्या कर लिया, यह सारे मैंने model कर लिया, ठीक है, now, बात करते हैं, testing this model, नहीं bias मैंने model कर लिया, अब इसको test भी करना है में को, तो test करने के लिया, let's say, probability of y equals to 1, given this data, यह word दिया हुआ है, ठीक है, यह word दिया हुआ है, क्या probability है कि यह class 1 से आते है, यह निकालना, तो इसका हम लिख सके, according to base term, v of y equals to 1, even, p of y equals to 1, into p of 8216, given y equals to 1, last one दिया हुआ है, what is your priority of this data, ठीक है, अपन में, p of 8216, ठीक है, now, here the main computing part is this, यह मैं सुरु से कहता हुआ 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 है, क्या है, main computing part यह ही है, okay, so, here, the main compute requires, p of x given y, data given labels, ठीक है, तो इसको compute करते है, हम ने क्या लिखा, p of 8216, given y equals to 1, ठीक है, अब 8216 का basic dimension क्या है, generative stories से अकर निकाले, तो generative stories से मेरा 8216 कुछ ऐसा हैगा, correct, given y equals to 1, ठीक है, अब नाव, हर एक का, basically, मैं को यह भी देखना है, तो y equals to 1 देखना है, मतलब क्या है, p of 1, so, p of 1, coming from class 1, ठीक है, यह मेरा देखना है, p of 2, coming from class 1, ठीक है, then 1 minus p, क्युक्व यह 0 है, ठीक है, तो इसको मैं लिखता हूँ, 1 minus p of 3, coming from class 1, p of 1 minus p of 4, coming from class 1, and so on, करके, ठीक है, ठीक है, 1 है, ठीक है, p of 2, coming from class 2, 0 है, ठीक है, 0, अब इन सभी का कहा है, मेरा का, product लिखा है मैंने, क्यों product लिखा है, क्यूंकि iid से है, तो इसमें मैं हर एक का लिख सकता हूँ, p of 1, ऐसे लिख सकता हूँ, p of 1, coming from y equals to 1, ठीक है, यह लिख से तो मैं ऐसे, अब सभी का product कहूंगा, तो, क्योंकि यह 0 हो गया, यहाँ पर क्या आ गया, 0 हो गया priority, यहाँ पर क्या है, 0, ठीक है, class 1 में आने की priority 0 है, class 2 की बात करते है, class 2 की बात करते है, class 0 में आने की priority होगी, कुछ ना कोच, तो p of 8216, coming from class 0, तो इसको भी मैं ऐसे लिख होगा, same चीज, ठीक है, class 0 में आ रहा है, class 0 में कौन को ना रहा है, 1, 2, 1, 6, गया आने की priority, तो वह सारे 1 होगे, बाकी सारे क्या वह 0 होगा, यह जन्रेटिव स्टोरी फोर दिस, and इसका भी ऐसा होगा, इसको अगें चेक करते है, p of 1 coming from class 0, p of 1 coming from class 0, p of 2 coming from class 0, यहां पर रेखना, p of 5 coming from class 0, क्या है 0, तो 2, 3 है, 4 है 5, ठीक है, let's say 4 भी है हमारे का, 4 कितना है, p of 4 coming from class 0 is 1, ठीक है, and this is 1-1, 0 हो जाएगा, तो अगें यह पूरा quantity क्या होगा, 0 होगया, यहां पर, 0 होगया, now it is a problem, क्या है, यह कहा है, यहां पर नहीं आरहा है, now what is the problem, क्यों नहीं है, problem क्या है, here we got a problem, our both priorities become 0, which means that we are not able to make a decision, हम कोई decision बना ही नहीं पा रहे, तो क्या problem है, what is the problem, which caused this, notice that, we have certain words which never occurred in the class, okay, मेरे पर क्या है, कुछ words है, जो उस class में कभी अकर ही नहीं है, So, when will you have a word, which does not appeared in your training data set, अगर तुम्हारे पास कोई word है, जो training data में आया ही नहीं था, ठीक है, यहां पर देखो, जिसे के लेट से, यहां पर कोई word है, जो नहीं आया, ठीक है, 8216, 82166, ठीक है, So, अगर कोई word है, जो आया ही नहीं तो हाय training data set में, तो उसकी probability क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी, ठीक है, इतनी बात समान ले ना, कि अगर training set में, कोई word है, नहीं तो क्या हो जाएग, उसकी पर ठीक है, So now, How to fix this, मैं को decision तो बनाना है, तो किसको fix क्या सकते हैं? There is a method, Laplace smoothening, जिसके help time क्या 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 कि इसको fix का सकते है, तो, हमें क्या करना है? Basically, कि जो training data set है, उसमें मैं को State नो वर्ड जो कभी आया निगी, सारे के सारे वर्ड यहाँ पर कंटेन कर रहा है, करेक्ट सो मैंने क्या करा, एड करा 2 रोस इन दर टेस्ट डेटा, ठीक्ट, विच कंटेन अल दवर्ड and again मैंने अपने बाल से को कटलेट करा उसी के अधिक, ठीके प्लास के नहीं और चार होगे, चार क्लास के अधिक्या को हरेक वर्ड को काल्कुलेट करना है, तो मैं करते है, ठीक है 4 की बात करो, यहाँ पर देख, 4, ठीक है, 4 कितना है, 1 है, 1 है, तो 1-1 इस अगें 0, तो अगें यहाँ पर क्या हो गया, 0 हो गया, ठीक है, अगें क्या हो गया, 0 हो गया, there will be no word in class 0, which do not have word 4 in it, as 4 is present in each data set of class 0, अब क्या हुआ, कि यह 0 हो, ठीक है, यह 0 हो गया, 0 क्यों है, अगर मैं ध्यान से देख भूँ, तो इस पूरे के पूरे डेटा सेट में, ठीक है, 0 वाले data से में, 0 class वाले में, एक शीई麼निस करें, यहां पे ही 4 है, यहां पे 4 है, यहां पे 4 है, यहां पे 4 है, यहां पे 4 है, and इसमें में मोडलिंग निस्टेक होई यहाँ पर! मगलो कुछ लगा ही मेरा कहा है 4 है इसलिए ज़लोगा ठीक है यहाँ पर भी 01 हो गया अगेन यहां पे भी 0 हो गया correct यहां पे भी 0 हो गया यहां पे भी 0 हो गया similarly there is not a row in data set with class 1 which has word 3 in it अब 1 के साथ भी क्या problem है there are not a single row जहां पे word 3 ना हो class 1 में होने चले 3 word चीए ठीक है तो यहां और इसमें 3 भी था तो इसलिए कहा कि नहीं भाई यह तो में रा class 1 कहा भी नहीं ठीक है तो again there is a problem now हम स्टक हो गए तो if we notice then we observe that the trouble makers are basically these parameter ones यह वाले parameters यह जो one है these are main problems क्योंकि यही क्या करते है मेरे probabilities को 0 करते रहे तो अब मेरे इसको hold करते है तो अब मैं क्या करूंगा कि मैं again data add करूंगा with level 0 & 1 लेकिन उसके अंदर मैं कुछ words add नहीं करते है 2 rows with empty data but with levels ठीक है now जब add कर दिया तो अगें मैं अपना native bias मेरा यह है अब जब मैं calculate करूंगा तो मेरे पर values आएंगे ठीक है values आएंगे modeling मेरा हो गया testing मेरा हो गया ठीक है test मेने कर लिया है अब मेरे पर value आ रही है अब क्या बात है बात है prediction की ठीक है हमने क्या क्या करा हमने modeling करी model को test करा now I have to predict ठीक है prediction is the mean तो अब मैं क्या रहा हूँ probability of this sentence what is the probability of y equals to 1 given this sentence sentence दिया है क्या है probability 1 आने की ठीक है तो p of y equals to 1 into p of this sentence given y equals to 1 upon this ठीक है now यहाँ पर हमें इस चीज की जो main calculation थी इसकी इसको हमने model करके निकाल दिया correct इसकी value तो हमने निकाल दिया यह value हमें पता है ठीक है क्योंकि यह कितना है total data setup में सही 1 का fraction इतना है और यह वाला भी हमें पता चली गया okay so it is basically what it is total probability यहाँ कि class 0 में भी आने की priority plus class 1 में आने की priority इसको मैं सलिक हो y equals to 1 into p of this और इसको मैं सलिक हो p of y equals to 1 this and p of y equals to this okay now I will put this value so how much I am probability 0.0 similarly y equals to 0 के लिए 0.97 okay so 0.03 0.97 it means that my class 0 में जाने की priority is 0 class 0 is the prediction okay class 0 prediction it will predict the label as 0 so so if we only ask to compute the labels we do not need to compute denominator of these okay so if I just said labels calculate then I will not have to do it just work because this is my one and this is my zero okay so this is a fraction which we divide both so just compare that I will not have to do it okay so basically if I have to write class 1 I will write class 1 if I have to write class 1 then I will say p of y equals to 1 given class x is basically calculate and y is 0 then p of y given distance okay and whatever is bigger what is my label correct? I understood? now if I need to see this basically posterior is basically what is my posterior this is my prior and this is my likelihood we have to estimate this we have to estimate this okay so this is my likelihood estimation okay this is the nearby algorithm starting from modeling testing and prediction we have done three work so I hope you will understand basically what is the nearby algorithm and how it works okay we will discuss that in the next video I hope you like the video like the video and subscribe to the channel bye-bye